तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने Free Fire को कीबोर्ड एंड माउस के साथ कैसे प्ले कर सकते हैं, वो भी अपने स्मार्टफोन के अंदर। और इसमें आप लोगों को कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, ये सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो के अंदर यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो गाइस ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से लाइक कर दो और चैनल पर पहली बार आओ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूं कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ों की हम लोग को ज़रूरत पड़ती है, ये पहले हम लोग यहाँ पर इस वीडियो के अंदर यहाँ पे जान लेते हैं। ओके, तो देखो गाइस इस सेटअप को हम लोगों को कंप्लीट करने के लिए हम लोगों को चाहिए ये एक ओटीजी एडाप्टर। ये आप लोगों को मार्केट में भी मिल जाएगा और आप लोगों के मार्केट में नहीं मिलता तब आप लोग इसे यहाँ पर अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट से भी परचेज कर सकते हैं। ओटीजी एडाप्टर बोलते हैं इसको। एंड उसके बाद यहाँ पर ये जो दूसरी चीज़ है गाइस, इसे हम लोग बोलते हैं यहाँ पर, इसको बोलते हैं यूएसबी हब। इसे भी आप लोग मार्केट में ढूंढोगे तो आप लोग को मिल जाएगा और नहीं मिलेगा तो आप लोग को फ्लिपकार्ट एंड अमेजॉन पे तो मिल ही जाएगा। ओके, एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, आप लोगों को चाहिए एक ये माउस चाहिए गाइस एंड एक चाहिए आप लोगों को ये keyboard. तो आप लोगों को इस प्रोसेस को करने के लिए, इस प्रोसेस को आप लोगों को यहाँ पे करने के लिए गाइस आप लोगों को ये चार चीज़ें जो है वो ज़रूरत पड़ती है। ओके, एंड उसके बाद आप लोगों के पास स्मार्टफोन तो है ही जिसमें आप लोग Free Fire प्ले करते हैं। ओके, एंड उसके बाद यहाँ पर हम लोग इसमें आप लोगों को कौन सी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी मैं आप लोगों को बताता हूँ। आपको जाना है अपने स्मार्टफोन के प्ले स्टोर में एंड उसके बाद आप लोगों को ये एक octopus नाम का ये एप्लीकेशन मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री में है, इसे आप लोग यूज कर सकते हो। ओके, आप लोगों को इसको इंस्टॉल कर लेना है अपने स्मार्टफोन के अंदर एंड उसके बाद आपको सिंपली इसे ओपन गाइस यहाँ पे कर लेना है। ओके, तो हम लोग इसे अलाउ करेंगे ओपन करने के बाद एंड उसके बाद यहाँ पे आप लोग को इस तरह का जो इंटरफेस है ना वो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो अब गाइस हम लोग को यहाँ पे क्या काम करना है कि आप लोग का ये जो ओटीजी कनेक्टर है ना उसे आपको यहाँ पे सिंपली यहाँ पे कनेक्ट कर देना है, यानी कि इसमें लगा देना है। एंड उसके बाद अब आपको यहाँ पे क्या काम करना है गाइस, आप लोगों का ये जो यूएसबी हब है ना इसे अब आपको यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। ओके, तो आपने इसको यहाँ पे कनेक्ट किया एंड अब यहाँ पे आप लोगों को क्या काम करना है कि इसमें यहाँ पे लाइट आ जाएगी। अगर आपके यूएसबी हब में लाइट होगी तो यहाँ पे लाइट आ जाएगी। एंड उसके बाद अब आपको यहाँ पे क्या काम करना है कि अपने माउस को यहाँ पे इसको यहाँ पे प्लग कर देना है, यानी कि लगा देना है। एंड उसके बाद ये जो दूसरा वाला है यानी कि जो keyboard keyboard का जो प्लग है गाइस उसे आपको यहाँ पे लगा देना है, यानी कि जो जो ये जो keyboard का यूएसबी है इसे आपको यहाँ पे लगा देना है। कीबोर्ड एंड माउस को यहाँ पे दोनों लगा देना है। एंड जैसे ही दोनों आप लोग यहाँ पे लगा दोगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये दोनों यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे बता रहे यूएसबी ऑप्टिकल माउस सिग्मेचिक यूएसबी keyboard. ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये कनेक्ट हो चुका है। एंड यहाँ पे मैं अगर ये माउस को यहाँ पे कर्सर करूँगा तो ये देखो यहाँ पे बता रहा है। ओके, एंड अब यहाँ पे हम लोगों को क्या काम करना है कि इसमें हम लोग को यहाँ पे ये जो प्लस का आइकॉन दिख रहा है ना गाइस, आपको इस प्लस के आइकॉन पर सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आप लोग प्लस के आइकॉन पर क्लिक करोगे एंड उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को क्या काम करना है गाइस कि यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, यानी कि नीचे की साइड में जाओगे और आप लोग को यहाँ पर अपना जो Free Fire है ना उसे यहाँ पर आप लोगों को ढूंढ लेना है। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे को ये मेरा Free Fire मिल चुका है। एंड यहाँ Free Fire के सामने आप देखोगे तो ऐड का एक ऑप्शन मिलेगा, जो कि यहाँ पे मेरा मैंने यहाँ पर पहले से ही एडिट किया हुआ, यानी कि ऐड किया हुआ है, इसलिए यहाँ पर मेरे में ये एडिट का जो है बटन दिख रहा है। ओके, ऐड का यहाँ पर नहीं दिख रहा है, इसे मैंने यहाँ पे पहले से ही प्रोसेस किया हुआ था, ऐड पहले से ही कर लिया है। तो आप लोग इसे यहाँ पे ऐड कर देना एंड उसके बाद यहाँ पर बैक जाओगे तो यहाँ पे आप लोगों को जो अपना Free Fire का लोगो है, यानी कि वो जो Free Fire है वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। ओके, एंड उसके बाद आप लोगों को सिंपली क्या काम करना है गाइस कि आपको अपने इस Free Fire वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पर अलाउ कर देना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आप लोग अलाउ करोगे तो आप लोगों को यहाँ पे एक जो कुछ परमिशन जो मांगता है इसे आप लोगों को क्लिक करना होगा एंड उसके बाद यहाँ पर एक्सेप्ट करना होगा, ठीक है। जितने भी दिए गए हैं परमिशन आप लोगों को यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है गाइस, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपने यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है, तो मैं इसे यहाँ पर पूरा एक्सेप्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं कर रहा हूँ गाइस, आप लोगों को यहाँ पे इस तरह से कर लेना है, ठीक है। तो आपने यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है पूरा, यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा ग्रीन हो चुका है। एंड उसके बाद आप, आप यहाँ पर आप लोगों को बैक हो जाना है। ओके, तो बैक जाने के बाद आपको फिर से यहाँ पर अपने Free Fire के लोगों पर सिंपली क्लिक आउट कर देना है एंड उसके बाद कंटिन्यू प्ले विथ octopus पर सिंपली क्लिक आउट मार देना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर आप लोग क्लिक आउट कर दोगे तो आप लोगों को यहाँ पर स्किप कर देना है, ठीक है। तो स्किप कर देना है एंड उसके बाद यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा वेट करना होगा। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देखें, थोड़ा सा वेट कीजिए एंड आप लोग को यहाँ पे पूरा सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो गरेना Free Fire है वो यहाँ पे ओपन बस होने ही वाला है। तो थोड़ा सा आप वेट कीजिए एंड उसके बाद मैं आप लोग को यहाँ पे बताता हूँ, बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ खेल के भी दिखाता हूँ गाइस। ओके, तो यहाँ पर गाइस फाइनली आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो Free Fire है वो यहाँ पर इस तरह से ओपन हो चुका है। हमने इसे लॉगिन भी कर लिया है और आप भी इसे लॉगिन कर लेना एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पर चलिए इसे स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो इसे हम लोग यहाँ पर पहले अपने इस मैप को लगा लेते हैं, क्लैश स्क्वाड को, ठीक है, क्लैश स्क्वाड बैरामुंडा। एंड अब हम लोग इसे यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं फाइनली, ठीक है गाइस। फाइनली गाइस हमने यहाँ पर इसे स्टार्ट कर लिया है एंड गाइस मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें जो है की मैपिंग करनी होती है, जो कि सेटिंग इधर उधर है, यानी कि जो बटन वगैरह है ना वो इधर उधर होंगी, जो कि हमें की मैपिंग यहाँ पर सेटिंग करनी होगी। जो कि गाइस आप लोगों को मैं सेटिंग बताने लगा ना तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। बट यहाँ पर गाइस अगर कॉमेंट आएगा बहुत ज़्यादा कि आप लोग बोलोगे कि की मैप के बारे में बता दो तो मैं आप लोगों को उसके बारे में भी वीडियो बना के बता दूंगा, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर बता दूं आप लोगों को, ये जो ये सारी की मैपिंग होती है, ठीक है। तो आप लोगों को मैं बता दूं, इसमें हम जाएंगे एंड उसके बाद यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से सारी की मैप को हम लोग सेट कर सकते हैं। बट मैं आप लोगों को अगर यहाँ पर की मैपिंग बताने लगा तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर वीडियो लंबा हो जाएगा। तो गाइस इस तरह से आप लोग बिल्कुल ईजिली तरीके से आप लोग अपने Free Fire को कीबोर्ड एंड माउस के साथ प्ले कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन के अंदर। तो यार आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो यार मिलते हैं फिर से किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।